विद्यार्थियों, मैं Dr. Rohitashwa Kumar, सहायक आचार्य श्री राधेश्याम आर मुरारका राजकीय महाविद्यालय छुछ। हम बीकॉम पार्ट थर्ड विषय एबीएसटी प्रश्न पत्र प्रथम अंकेक्षण एवं प्रबंध लेखांकन में परिचालन या वित्तीय उत्तोलक के बारे में अध्ययन किया था। आज हम नए टॉपिक पूंजी बजटन कैपिटल बजटिंग के बारे में अध्ययन करेंगे। कैपिटल बजटिंग क्या है, उसका अर्थ एवं परिभाषाएँ और उसका परिचय क्या, इंट्रोडक्शन क्या है, अन्य बिंदुओं पर इनका अध्ययन करेंगे। सबसे पहले हम पूंजी बजटन कैपिटल बजटिंग का परिचय जानें, इंट्रोडक्शन। तो एक व्यावसायिक उपक्रम की सफलता के लिए पूंजी बजटन से बढ़कर अन्य कोई महत्वपूर्ण निर्णय क्षेत्र नहीं होता। अर्थात हम ये कहें कि कोई भी व्यावसायिक उपक्रम हो, संस्था हो, फर्म हो, उनकी सफलता में पूंजी अति आवश्यक है और पूंजी का किस तरह से उसका बजट तैयार किया जाए व्यापार के लिए, एक महत्वपूर्ण क्षेत्र या निर्णय का क्षेत्र है। अतः हम सामान्य भाषा में कहा है कि एक व्यवसायिक उपक्रम की सफलता के लिए पूंजी बजटन से बढ़कर अन्य कोई महत्वपूर्ण निर्णय क्षेत्र नहीं होता है। प्रबंध का आधारभूत कार्य संपादित या उसके संभावित विनियोग प्रस्तावों में से सर्वाधिक लाभप्रद विनियोग प्रस्ताव को उसके लिए उपलब्ध वित्तीय संसाधनों के संदर्भ में चुना करना है। पूंजी बजटन प्रबंधन की वह तकनीक है जिसके अंतर्गत फर्म के लिए पूंजीगत व्यय का इस प्रकार नियोजन किया जाता है जिससे फर्म के उद्देश्यों की सरलता से प्राप्ति हो सके। इससे पूंजी व्यय प्रबंधन कैपिटल एक्सपेंडिचर मैनेजमेंट या पूंजी व्यय निर्णय कैपिटल एक्सपेंडिचर डिसीजन या पूंजी व्यय नियोजन कैपिटल एक्सपेंडिचर प्लानिंग या स्थायी संपत्तियों का प्रबंध मैनेजमेंट ऑफ फिक्स असेट्स या दीर्घकालीन विनियोग निर्णय लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट डिसीजन इति इन नामों से हम इसको जान सकते हैं। अर्थात पूंजी बजटन की जो सामान्य बातें हैं उससे जो नाम दिए गए हैं वह पूंजी व्यय प्रबंधन के रूप में कह सकते हैं, पूंजी व्यय निर्णय के रूप में भी कह सकते हैं, इसको पूंजी व्यय नियोजन के बाद सब नाम दे सकते हैं, स्थायी संपत्तियों का प्रबंधन भी इसे कह सकते हैं, या जो दीर्घकालीन विनियोग निर्णय ये नाम भी उसको दे सकते हैं।
इस प्रकार से पूंजी व्यय का तात्पर्य ऐसे व्यय से होता है। पूंजी का व्यय क्या है? उसका तात्पर्य ऐसे व्यय से होता है जिससे फर्म को अनेक वर्षों तक आय अथवा लाभ प्राप्त होता रहता है। कोई व्यापारी या संस्था व्यापार प्रारंभ करके जो करने के लिए जो खर्चा करता है, वे करता है, और जिसे एक्सपेंडिचर उनके लिए है, वो फर्म के जब करता है तो ये सोचता है कि मुझे कई वर्षों तक आय प्राप्त होगी इससे, अर्थात इससे लाभ प्राप्त होगा, इसीलिए वो पूंजी व्यय करता है। और लेखांकन की स्थायी संपत्तियों के क्रय अथवा विस्तार पर किए गए व्यय को ही पूंजी व्यय माना जाता है, क्योंकि हमेशा जो व्यय लंबी फिक्स असेट्स पे होता है वो एक लंबी अवधि के लिए होता है, और इस प्रकार जो क्रय या विस्तार किए गए व्यय को ही वो पूंजी व्यय माना जाता है। लेकिन वित्तीय प्रबंधन में पूंजी व्यय का दृष्टिकोण थोड़ा व्यापक हो जाता है, बढ़ जाता है, और वित्तीय प्रबंध विषय में पूंजी व्यय तथा आगम व्यय में अंतर किए गए व्यय को रोकड़ में वापस प्राप्त करने में लगने वाले समय के आधार पर किया जाता है। आगम व्यय सामान्यतः एक दो माह अथवा अधिक से अधिक एक वर्ष के अंतर्गत वापस वसूल हो जाते हैं। आगम व्यय जो है, अतः किसी परियोजना पर किए गए व्यय को पूंजी व्यय तभी कहा जाएगा जब इसकी रोकड़ वसूली में एक से अधिक वर्ष लगे। स्थायी संपत्तियों का अधिग्रहण करने में किया गया व्यय पूंजी व्यय होता है, जैसे कि हमने पहले भी पढ़ा है, क्योंकि इन संपत्तियों से अगले अनेक वर्षों तक आय प्रभावित होती रहेगी। कार्यशील पूंजी में स्थायी वृद्धि के लिए आवश्यक व्यय, विज्ञापन अथवा अनुसंधान या विकास पर व्यय पूंजी व्यय माना जाता है, क्योंकि ये फर्म की आय का दीर्घकाल तक प्रभावित करते हैं। परंतु क्रियाशील व्ययों को ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस से उत्पन्न आय एक वर्ष तक ही सीमित रहती है। अतः क्रियाशील अथवा आगम व्यय एवं पूंजी व्यय का अंतर इस आधार पर किया जाता है कि उनसे फर्म को कितनी अवधि तक आय प्राप्त होती है। अधिकतम एक वर्ष तक जिन व्ययों से आय प्राप्त होती है वे आगम व्यय होते हैं, तथा जिन व्ययों से एक से अधिक वर्ष तक आय प्राप्त होती है वो पूंजीगत होते हैं। हमने पूंजी बजटन में किस तरह से इसकी व्यवस्था की जाती है और इसमें दो प्रकार के जो आगम व्यय के संबंध में हमने जाना। दूसरा पूंजी व्यय के बारे में कि आगम व्यय वे होते हैं जिनमें व्ययों को एक से अधिक वर्ष तक आय, एक वर्ष के लिए आय प्राप्त होती है, वो आगम व्यय होते हैं। एक से अधिक वर्ष के लिए यदि आय प्राप्त होती है तो पूंजीगत व्यय होते हैं। अब हम पूंजी बजटन का अर्थ एवं परिभाषा जाने। अब हमने परिचय जाना था। तो पूंजी बजटन एक प्रबंधकीय तकनीक है जिसका प्रस्तावित पूंजी व्ययों एवं उनके अर्थ प्रबंधन पर विचार करने तथा उपलब्ध साधनों से सर्वोत्तम नियोजन की योजना बनाने तथा उसे क्रियान्वित करने के लिए प्रयोग किया जाता है। बहुत ही सटीक और सार्थक शब्दों के साथ इसका अर्थ व्याख्या की गई है कि पूंजी बजटन एक प्रबंधीय तकनीक है, बहुत ही मैनेजमेंट टेक्निक है, जिसका प्रस्तावित पूंजी व्यय जो हम पहले से प्रस्ताव कर दे देते हैं कि इतने पूंजी व्यय करने हैं, और उस व्ययों का अर्थ प्रबंधन पर विचार करने और उपलब्ध साधनों से सर्वोत्तम विनियोजन की योजना बनाने, जो हमारे पास संसाधन है उसका सर्वोत्तम विधि वो जो कि जिसे विनियोजन किया जा सके उसकी योजना बनाएँ तथा उसे क्रियान्वयन क्रियान्वित करने के लिए प्रयोग किया जाता है, वह पूंजी बजटन कहलाता है समय से। और उनकी जो परिभाषा है उसमें आर एन एंथोनी के अनुसार जो परिभाषा है, पूंजी बजटन प्रबंध द्वारा विश्वास की गई उचित परियोजनाओं के लिए मांगी गई नई पूंजी संपत्तियों की सूची है, जिसमें परियोजनाओं की अनुमानित लागत भी दी हुई होती है। और दूसरी परिभाषा लॉरेंस गेटमैन के अनुसार जो है वो है पूंजी बजटन से आज से पूंजी व्यय के विकल्पों के उद्भव, मूल्यांकन, चयन तथा अनुवर्तन की संपूर्ण प्रक्रिया से है। अर्थात हम ये कहें कि पूंजी बजटन है वो पूंजी व्यय के विकल्पों के उद्भव का जो उद्भव होंगे उससे, उसका मूल्यांकन से, उसके चयन से और तथा उनके आवर्तन की संपूर्ण जो प्रक्रिया है उसे हम पूंजी बजटन कहते हैं। आर एम लिंच के अनुसार यदि परिभाषा देखें तो पूंजी बजटन संस्था की दीर्घकालीन लाभदायकता अर्थात विनियोग पर प्रत्याय कह सकते हैं को अधिकतम करने के उद्देश्य से जो उपलब्ध पूंजी के विकास के नियोजन से संबंधित है। और इसकी जो सबसे कई परिभाषाएँ दी हैं उसमें से केलर एंड फरेरा के अनुसार भी पूंजी बजटन किसी बजट अवधि में स्थायी संपत्तियों में विनियोग एवं व्यय के लिए बनाई गई योजना का प्रतिनिधित्व करता है।
और जीसी फिलिपेंस के अनुसार पूंजी बजटन उपलब्ध बाज़ार अवसरों में फर्म के दुर्लभ वित्तीय साधनों में के बंटवारे से संबंधित है। विनियोग अवसरों में किसी परियोजना से संभावित भावी आयु के साथ इनके लिए इसी समय तथा बाद में व्ययों के प्रभाव की तुलना के संबंध में विचार किया जाता है तो पूंजी बजटन है। और निष्कर्ष के रूप में हम कह सकते हैं कि पूंजी बजटन एक प्रबंधकीय तकनीक है जिसके द्वारा फर्म के लाभों को अधिकतम करने के उद्देश्य से फर्म के वित्तीय साधनों को ऐसी संपत्तियों में विनियोजित किया जाता है जिनका लाभ फर्म को अनेक वर्षों तक प्राप्त होता है। जैसे कि हम इसके सामान्य अर्थ में पूंजी बजटन की विशेषता है। क्या विशेषता है? इसकी मुख्य जो विशेषता वो है पहली दीर्घकालीन विनियोग लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट एक लंबी अवधि के लिए किसी पूंजी का इन्वेस्टमेंट करें, नियोजन करें, वो है। पूंजी बजटन के अंतर्गत कोषों को दीर्घकालीन संपत्तियों में विनियोजित किया जाता है। चालू संपत्तियों में विनियोजित पूंजी बजटन के अंतर्गत नहीं आती। दूसरा है भावी लाभों की संभावना। हमेशा ही जब दीर्घकालीन विनियोग करते हैं तो सोचा जाता है कि भविष्य में इनसे कई वर्षों तक लाभ होगा तो उसको मद्देनजर रखते हुए इसका विनियोग किया जाता है। तो दूसरी विशेषता है भावी लाभों की संभावना। पूंजी बजटन की में भावी लाभों की संभावना में वर्तमान के कोषों को नियोजित किया जाता है तथा ये भावी लाभ कई वर्षों तक होते रहते हैं। और तीसरी जो बात विशेषता है महत्वपूर्ण, जोखिमपूर्ण निर्णय रिस्की डिसीज़न। पूंजी बजटन में भावी लाभों की अनिश्चितता के कारण निर्णय जोखिमपूर्ण होते हैं। इस प्रकार मुख्यतः पूंजी बजटन की तीन विशेषताएँ हैं, दीर्घकालीन विनियोग, भावी लाभों की संभावना और जोखिमपूर्ण। पूंजी बजटन के उद्देश्य क्या है? पूंजी बजटन के मुख्यतः सात उद्देश्य हैं और सबसे पहला है प्रस्तावित पूंजी व्ययों का मूल्यांकन, Evaluation of process capital expenditure. पूंजी बजटन की सहायता से किसी संस्था द्वारा अपने भावी पूंजी व्ययों का मूल्यांकन किया जा सकता है। इससे प्रत्येक व्यय की सार्थकता को जांचा जा सकता है। प्रस्तावित पूंजी व्ययों का मूल्यांकन। दूसरा है प्राथमिकता निर्धारण।
पूंजी बजटन द्वारा विभिन्न परियोजनाओं का तुलनात्मक मूल्यांकन करके उसके बीच प्राथमिकताओं का निर्धारण किया जा सकता है और प्राथमिकता निर्धारण से विभिन्न परियोजनाएँ लाभप्रदता के क्रम में विन्यासित हो जाती हैं तथा प्रबंध उपलब्ध कोषों के अनुरूप सर्वाधिक लाभ परियोजना अथवा परियोजनाओं का चयन कर लेता है। तीसरी है पूंजी व्यय में समन्वय, कोऑर्डिनेशन बिटवीन कैपिटल एक्सपेंडिचर। पूंजी बजटन का उद्देश्य विभिन्न विभागों द्वारा किए जाने वाले विभिन्न पूंजी व्ययों में समन्वय एवं संतुलन स्थापित करना होता है। चौथा है पूंजी व्ययों पर नियंत्रण, कंट्रोल ओवर कैपिटल एक्सपेंडिचर। पूंजी बजटन का एक प्रमुख उद्देश्य किसी संस्था के विभिन्न विभागों द्वारा किए जाने वाले पूंजी व्ययों को नियंत्रित करना है और इस हेतु वास्तविक व्ययों की तुलना पूर्व निर्धारित व्ययों से भी की जाती है। पांचवा है पूंजी व्ययों हेतु कोषों की व्यवस्था, arrangement of fund from capital expenditure, इसकी कैसे व्यवस्था की जाए। पूंजी बजटन द्वारा भविष्य में विभिन्न पूंजी परियोजनाओं पर होने वाले पूंजी व्ययों की जानकारी प्राप्त हो जाती है, जिससे संस्था के प्रबंधन समय पर वांछित राशि के लिए उचित कोषों की व्यवस्था कर लेते हैं। छठा है भूतकालीन निर्णयों का विश्लेषण। पहले के जो इस तरह से पूंजी की व्यवस्था की गई, उसका आवंटन किया गया, उसके आधार पर भूतकालीन जो निर्णय लिए गए उसका एनालिसिस करता है, एनालिसिस ऑफ पास्ट डिसीजन। पूंजी बजटन द्वारा भूतकालीन निर्णयों पर जो निर्णयों का विश्लेषण किया जाता है तथा ये जाना जा सकता है कि भूतकाल के लिए किए गए निर्णय किस सीमा तक सही थे। और अंतिम और सातवां है स्थायी संपत्तियों का मूल्यांकन। पूंजी बजटन द्वारा बजट अवधि के अंत में बनाए जाने वाले चिट्ठे के लिए स्थायी संपत्तियों के मूल्य उपलब्ध हो जाते हैं और प्रक्षेपित चिट्ठा आसानी से तैयार किया जा सकता है। इस प्रकार से हमने पूंजी बजटन का परिचय, इंट्रोडक्शन, उसका अर्थ, मीनिंग, परिभाषा और उसकी विभिन्न परिभाषाओं के साथ साथ पूंजी बजटन की हमने विशेषताओं के बारे में जाना। विशेषताओं के बाद आगे हम पूंजी बजटन के उद्देश्य ऑब्जेक्टिव्स ऑफ कैपिटल बजटिंग का भी अध्ययन किया। इस प्रकार से हमने पूंजी बजटन के बारे में परिचय, अर्थ, परिभाषा, विशेषता और उद्देश्यों का अध्ययन किया है। हम आगे के टॉपिक में पूंजी बजटन की आवश्यकता, नीड फॉर कैपिटल बजटिंग का अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।